हेलो मापन से रिलेटेड धेर सारी इंपोर्टेंट चीजे बताईं उसमें दोस्त आपको मापन से रिलेटेड जो आपके फंडामेंटल यूनिट्स हैं इस सारी चीजे हमने पिछले क्लासस में कंपेट किया है वेरी इंपोर्टेंट आज के दोस्त इस वीडियो में हम उन्हें आपका जो मूल मात्रक है यानि कि फंडामेंटल यूनिट्स हैं उनके बारे में हम बहुत ही अच्छी तरीके से जानेंगे एक एक पॉइंट को आप समझिएगा नोट डाउन करते हुए दोस्त जरूर चलिएगा चैनल पर पहली बार विट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा आज का दोस्त ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसमें धेर सारी आपको डिपन फिजिक्स और आपका बॉयलोजी भी यहां पर कंप्लेट है मैथमेटिक्स ग्रूप ए के लिए भी वह भी आपका जल्दी स्टार्ट हो जाएगा दोस्त बात करते हैं अपने टॉपिक पर आते हैं आज का दोस्त हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वह यहां पर डिफिनीशन of fundamental units of SI system यानि कि जो भी हमारे SI पद्दती के मूल मातरक हैं उनके हम पूरे आपके परिभाशा यानि कि डिफिनीशन के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे यानि कि जो आपके साथ मूल मातरक हैं कौन-कौन से मीटर, किग्रा, सेकेंड, एंपियर, कैल्विन, कैंडि इन साथों के बारे में हम आपको डिटियल से यहां पर बताएंगे ठीक है वेरी इंपोर्टेंट है ग्रुप ए वाले स्टुडेंट ध्यान देंगे इसमें बहुत सारा आपको इंटरेंस एक्जाम में डारेक्ट ही क्वेस्चन मिल जाते हैं जैसे एक मिली सेकेंड में कित सेकेंड होते हैं या पीको सेकेंड में कितने सेकेंड होते हैं तो यह क्वेस्चन आपको डायरेक्ट ही ऐसे इंटरेंस एक्जाम में भी देखने को मिल जाते हैं यह आपका वीमी सुत्र से भी आ जाता है ठीक है कि इसमें से कौन सा आपका वीमी सुत्र है जैसे आपको आएगे, very important हैगा, ध्यान पूर्वक आप समझेंगे, इसमें आपका आगे और भी आपका important topic आएगा, ठीक है, उसमें बहुती कराशी का वीमा आएगा, कोटीमान आएगा, सार्थक अंक आएगा, very important जो की और note down करते हुए ही चलिएगा सबसे पहले दोस्त हम meter के बारे में बात करते हैं तो meter दोस्त क्या है यह हमारा एक लंबाई का मातरक है और एक meter वह धूरी होता है जो सुद्ध क्रिप्टान 86 से उत्सर्जित होने वाली नारंगी प्रकास की कितने किरड़े आती है 165076373 तरंगे आती है ठीक है लंबाई के आपके धेर सारे छोटे बड़े मातरक भी होते हैं जैसे अगर हम बात करें एक कीमी एक किलो मीटर में कितना होता है तो यह आपका 1000 मीटर होता है ठीक है डेसी मीटर की बात करें तो 10 to power minus 1 मीटर होता है एक सेंटी मीटर की बात करें तो 10 to power minus 2 मीटर होता है एक एमिल की बात करें मिली की बात करें तो 10 to power minus 3 मीटर होता है एक माइक्रोन की बारे में बात करें दोस्त तो 10 to power minus 6 मीटर होता है ये question intrinsic exam में पुछा गया है दोस्त, एक micron में कितने मीटर होते हैं, ठीक है, तो ऐसे question को दोस्त आप note कर लिजेगा, एंग इंगेश्ट्राम में कितने मीटर होते हैं, तो एक इंगेश्ट्राम में आपका 10 to power minus का 10 मीटर होते हैं, एक x मात्रक की बारे में बात करें, तो x मात्र में कितना मीटर होते हैं, आपका 10 to power minus का 13 मीटर होते हैं, ठीक है, लंबाई एक जो सबसे बड़ा मात्रक होता है, किसका प्रकास वर्ख, ठीक है, लंबाई का सबसे बड़ा जो दोस्त मात्रक है, प्रकास वर्ख है, लाइट येर है, लाइट येर के बारे में भी दोस्त हम बात करेंगे तो जो आपका light year है वो प्रकास वर्स का दूरी का मातरक है ठीक है किसका दूरी का मातरक है अगर हम इसकी definition के बारे हम बात करें light year की तो निरवात में प्रकास द्वारा एक वर्स में चली गई दूरी को हम क्या कहते हैं प्रकास वर्स कहते हैं very important है इसमें दोस्त आप जैसे एक प्रकास वर्स तो एक प्रकास वर्स में कितने मीटर होते हैं ठीक है कितने मीटर होते हैं कितने किलो मीटर होते हैं अगर मीटर की बात करें तो 10 to power 16 मीटर लगभग ठीक है एप्रोक्स में होते हैं किसमें एक प्रकास वर्स में ठीक है अगर हम kilometer में बात करें तो kilometer में क्या होगा यहाँ पे 10 to power minus 3 से multiply कर देंगे यानि कि 10 to power यहाँ पे 16 है into 10 to power minus 3 हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा 10 to power 13 हो जाएगा ठीक है यह आपका kilometer में आ गया light year यानि कि एक प्रकासवर्स में कितने यहाँ पर किलो मीटर में आपका वेल्यू आ गई दोस्त यह इंट्रेंस एक्जाम में भी दोस्त पूछा जाता है इसलिए इसको ध्यान प्रुवक्स समझेगा ठीक है एक सेकेंड में जो है वो कितना दूरी तै करता है थ्री इंटू 10 टू पावर 8 मीटर के दूरी तै करता है वेरी इंपोर्टेंट है यह आप जो डिफ्लीशन में आपको बता रहा हूं जैसे कुछ भी आपकी वेल्यू है एक प्रकास वर्स है या एक एंश्टाम है माइक्रोन है यह वेल्यू दोस्त डायरेक्ट आपको इंट्रेंस एक्जाम में पुछे जाते हैं ठीक है त इसी क्यू के बाद इसमें आपका मोस्ट इंपोर्टेंट है नुमेरिकल के लिए दोस्त मैं आपको अलग से एक प्रवाइट करा दूंगा पीडिएफ के लिए जो भी दोस्ते यहां पे बोल ले थे तो पीडिएफ के लिए टेलिग्राम चैनल दोस्त आल्लेडी बना पी इस्टडी पॉइंट सर्च करेंगे दोस्त चैनल का लोगो मिल लिएगा वहाँ पे आलेडी पीडिएफ पड़ा हुआ है और लेटेस्ट पीडिएफ पी मैं वहाँ पे प्रवाइट करा दूंगा आप लोग दोस्त जोड़ सकते हैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मे भी लिंक मिल लेगा वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं अगले दोस्त हम यहाँ पे पॉइंट पे चलते हैं हमारा दूसरा हमारा है किलोग्राम ठीक है जो हमारी फंडामेंटल यूनिट से दूसरा है किलोग्राम इसको हम केजी से डिनोट करते हैं किसे दोस्त केज क्या होता है कि एग पलेटीनम इरेडियम के एक विशेष टुकडे के द्रव्यमान के बराबर हैं अगर वहार में एक किग्रा 4 लिअचाह यरी सेल्सेज ते 1 लीटर अथ 5,00 सेंटीमींटर के जल का द्रव्यमान हमारा उता है ठीक है इसमें हम धेर सारे आपको चीजे बताएंगे एक किलोग्राम कार्बन सी ट्वेल्ब के 5.0188 into 10 to power 25 परमानों का एक दरव्मान है ठीक है दरव्मान में आपका धेर सारे चोटे बड़े मात्रक भी होते हैं कौन-कौन से होते हैं वो आप देख लिजिए जैसे अगर मीटरी टन की बात करें तो मीटरी टन में क्या होगा 10 to power 3 kg कुंतल की बात करें दोस्त केंटल में आपका क्या होगा 10 to power 2 kg हो जाएगा ठीक है यानि कि 100 kg एक ग्राम क्या होगा एक ग्राम में आपका 10 to power minus 3 kg हो जाएगा एक मिलिГ्राम की बात करें दो मिलिग्राम में क्या होगा 10 to power minus 3 ग्राम और इसको हम क्ला में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस का 6 kg ठीक है एक मिलिग्राम में ठीक है तो यह आपका definition है इसको दोस्त आप note जरूर करिएगा अगला हम point पे चलते हैं second तो second दोस्त क्या है या आपका समय का एक मात्रक है ठीक है इसे हम S से denote करते हैं किसे small s से denote करते हैं formula दोस्त very important है आप numerical solve करेंगे वहाँ पे इन सभी चीजों का आपको use वहाँ पे मिलेगा ठीक है कि 1 millisecond को हमें second में convert करना है तो कैसे करेंगे ठीक है वह आपको किसमे numerical जब कराएंगे दोस्त वहाँ पे आपका जरूरत पड़ेगा इसलिए आप इसे note करते हुए ही चलिएगा ठीक है second के बारे में बात करते हैं दोस्त एक second वह समया अंत्राल होता है जिसमें परमाडू घड़ी में cgm 133 परमाडू कितना बार कंपन करना है 9192631770 बार कंपन करता है ठीक है समय के अन्यमात्रक भी होते हैं जैसे बात करें एक मिली सेकेंड में कितने सेकेंड होते हैं तो एक मिली सेकेंड में आपका 10 to power minus का 3 सेकेंड होता है माइक्रो सेकेंड के दोस्त बात करते हैं माइक्रो सेकेंड में आपका 10 to power minus का 6 सेकेंड होता है ठीक है नैनो सेकेंड दोस्त इंटरेंस एक्जाम में आया हुआ है एक नैनो सेकेंड में कितने सेकेंड होते हैं तो एक नैनो सेकेंड में आपका 10 to power 9 सेकेंड होते हैं यहां लास्ट दोस्ट पीको सेकेंड की बात करते हैं एक पीको सेकेंड में आपका 10 to power माइनस का 12 सेकेंड होता है यहाँ पे ठीक है अगले पी दोस्ट बात करते हैं एंपियर ठीक है वेरी इंपोटेंट है एमपीर के है ये आपका एक विद्धुधारा का मात्रक है और फोर एमपीर विद्धुधारा वह धारा होता है चुक्कि निर्वात में एक मीटर की दूरी पर इस्थित दो सिधे अननत लंबाई के समानतर तारों में प्रवाईत होने पर प्रतियक तार की प्रति मीटर लंबाई पर तारों के बीच 2 x 10 to power minus 7 Newton का force उत्पन करता है ठीक है यह हमारा क्या है Ampere का Definition है किसका दोस्त Ampere का Definition है Next अगले पर चलते हैं दोस्त अगला हमारा point है Kelvin Kelvin क्या है दोस्त यह आपका ताप का एक मात्रक है ठीक है और एक Kelvin के त्रिक बिंदू यानि कि triple point के उस्मा गति की ताप का कितना भाग होता है 1 upon 273.16 वह भाग होता है वो हमारा Kelvin कहलाता है ठीक है Candela की दोस्त बात करते हैं इसको हम CDC denote करते हैं small c d से denote करते हैं ठीक है यह आपका एक जोति तिव्रता का मात्रक है और एक Candela क्रिष्टिका के प्रिष्ट के 1 upon 6,0,00,00 वर्ग मीटर छेत्रफल की प्रिष्ट के लंबवद दिसा में जोति तिव्रता है जबकि क्रिष्टिका तापका प्लेटिनम गलनांग क्या है आपका कितने के बराबर हो 10,13,25 पासकल दापके बराबर हो ठीक है लाश्ट दोस्ट हम मोल की बारे हम बात कर लेते हैं मोल क्या है यह आपका एक पदार्थ की मात्रक है एक मोल किसी पदार्थ की वह मात्रा होता है जो की उस पदार्थ के अव्यवो की संख्या आपका बताता है ठीक है C12 के 0.012 ग्राम प्रमानवो की संख्या के बराबर होता है वो हमारा क्या है एक मोल कहलाता है तो आसा करते हैं दोस्ट आज के अभी मैंने आपको जो भी चीजे बताएं वो सभी आपको समझ में आ गया जो भी हमारा मूल मातरक है ठीक है, fundamentals units आपको समझ में आ गया ठीक है, अब हम बात करेंगे हाँ पे पूरक मातरक ठीक है, definition of complementary units के बारे हम बात करेंगे दो आपके क्या है, पूरक मातरक है कौन कौन से हैं दोस्त, पहला आपका radian है, दूसरा इस्टे radian है ठीक है, दोनों के बारे हम बात करेंगे radian को हम denote करते हैं दोस्त rad से small का एक radian वह कोड होता है जो की वृत की त्रिज्या के बराबर का चाप वृत के केंदर पर अंतरित करता है, वो हमारा क्या कहलाता है, एक radian कहलाता है ठीक है, इस्टे radian के बारे हम दोस्त बात करते हैं एक चो आपका इस्टे radian है वह गहनकोड होता है, जो की गोले के प्रिष्ट का वह भाग, जिसका छेतरपल गोले की त्रिज्जा के वर्ग के बराबर होता है और गोले के केंदर पर आपका आंतरित करता है, ठीक है, ये तो रहा दोस्त आपका important चीजे इसको दोस्त आप जरूर से जरूर नोट कर लिजेगा और जो भी चीजे मैं आपको इस वीडियो में बताया हूँ एक बार आप फिर से repeat करके देखिएगा, क्योंकि ये दोस्त आपके लिए very important है इंट्रेंस एक्जाम में दोस्त ऐसे question पुशे जाते हैं और numerical solve करेंगे दोस्त तो कि आपको बहुत ही ज्यादा वहाँ पे importance देखने को मिलेंगी next दोस्त हम जो वीडियो आएगी हमारी वो आएगी दोस्त इस से related भातिगरासी की वीमा से related ठीक है बहुत सारी चीजे उसमें आपका मापन में त्रूटी वीमाओं की सीमा वीमाओं का उपयोग और आपका जो है सार्था कंका और कोटिमान ये सारी चीजे मैं आपको आने वाली वीडियो में बहुत ही अच्छी तरीके से बताऊंगा साथ ही आपका MCQ टाइप के question उसके बाद ही आ जाएगा दोस्त और आपका जो entrance exam में जैसा question पुछा जाता है वैसा दोस्त हम आपको solve कराएंगे यानि कि question paper solve कराएंगे वो आपका exam के समय आप तैयारी अच्छी तरीके से दोस्त start कर दिजिए हमारे साथ दोस्त बने रहिएगा आसा करते हैं आज के इस वीडियो में जो भी हमने थेंक यू सो मच